हेलो एवरिवन स्वागत है आप सभी का फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल गोल्डन नंबर वन क्लासिस पर यहां आपको मिलेंगे SSC Math से related advanced questions उनकी definitions, practice questions, previous year questions को discuss किया जाएगा जो की पूरी SSC में जो भी जीक आती है उसको deeply knowledge के साथ आपके सामने share किया जाएगा तो हमने पहले दो वीडियो में line angle and triangle से related कुछ definitions और questions किये थे आज की जो वीडियो में questions लिया है मैंने लिया है जो previous year में आई हुए है तो उन सभी questions को line angle triangle पर जो भी questions है वो हम discuss करेंगे तो सबसे पहला question है the external bisector external मतलब angle भी बहार की तरफ बने bisector मतलब उसके angle को दो part में divide करें equal parts में bisector किसके of B and C अब B, C क्या है triangle ABC के दो angle है और वो meet कहां कर रहे है angle P पर फिर कह रहे है कि if B is equal to 80 degree then B, P, C क्या होगा तो सबसे पहले हम define कर रहे है एक triangle इस triangle के अंदर यहाँ A यहाँ B और यहाँ C यह तीन angle हमने define कर दिये triangle ABC तो B का bisector external external angle क्या होगा देखो इसको हमने आगे produce किया यह क्या है internal angle है जो इसके बहार की side बनेगा यह क्या होगा external angle ठीक है तो इसका लेना bisector यानि कि एक बीच में से क्लाइन होगी जो इस angle को दो equal parts में divide करेगी एसे ही C का भी लेना है तो C के line हमने यह produce की यह इसका internal angle है external क्या होगा यह बहार वाला और इसका bisector यह हमने एक line ले ली अब यह दोनो bisector meet कर रही है point P पर यह meet करवा दिया ठीक है अब क्या कहरे BAC 80 degree है BAC यानि कि यह वाला angle कितना है 80 degree है find out क्या करना है angle BPC और option हमारे पास है 50, 80, 40 and 100 तो कौन सा हमारा correct रहेगा ठीक है अगर हमारे पास कोई भी triangle हो उस triangle के अंदर दो angle के bisector किसी एक point पर meet करती हो ठीक है यानि कि यहाँ पर जैसे angle B है और C है और यहाँ A है अगर internal angle के bisector हो और यहाँ किसी point O पर meet कर रहे है तो जो angle O होगा वो क्या होगा जो angle A के सामने पढ़ रहे है जैसे angle A 90 plus में इस angle A का half होगा angle A divide by 2 ठीक है अगर internal bisector है तो plus होगा अगर external bisector है जैसे यह हमारे पास external bisector P पर होगा तो external जो bisector होगा उसका जो यह angle P हमने find out करना होता है angle P क्या होगा बाहर की तरफ है तो minus 90 minus जो यह A है A का half angle A by 2 ठीक है तो हमारे पास जो यह question है इसके अंदर B क्या है external bisector का एक meeting point है दोनों के bisector का P तो हमने जो P निकालना होगा वो क्या होगा 90 minus जो angle A है यानि की 80 80 का half तो 90 minus 80 का half कितना हुआ 40 हुआ 90 में से 40 गए 50 तो यानि की हमारे पास जो यह P angle आएगा वो क्या होगा 50 होगा अगर हमारे पास internal bisector होता तो क्या करते 90 plus 40 करते और 130 हमारे पास answer बनता तो इस question के coding हमारा answer क्या रहेगा A correct रहेगा second question है side BC O4 triangle ABC एक triangle है ABC यह A हुआ यह B हुआ और यह C BC को produce कहां तक कर रहे है D तक तो यह BC जो हमारे पास side है इसको produce कर दिया D तक ठीक है अब A, C, D 108 डिग्री है A, C, D यह कितनी है 108 डिग्री and angle B जो यह B angle है वो क्या है A का half अगर A हमारे पास X हो तो B क्या होगा A का half मतलब X by 2 हो जाएगा कह रहे हैं कि angle A क्या होगा हमारे पास एक property होती है कि अगर triangle के अंदर 2 internal angle हो और 1 third का internal के जगे external angle हो तो जो external angle होता है यानि कि 108 है external angle equal होता है sum of 2 internal angle की यानि कि opposite side के internal angle है उनके sum की ठीक है तो इसके divide में ले लेंगे 1 2 और 1 का LCM 2 तो यहां क्या जाएगा 2X plus X equal to 108 कितना आ गया 3X by में 2 equal to 108 X किसकी equal आ जाएगा 108 या 3 by 2 है यहां के क्या हो जाएगा 2 by 3 हो जाएगा तो इसको ट कर देंगे divide 3 1s आ 3 3 3s आ 9 3 6s आ 18 ok 36 2s है कितना होता है 72 यानि कि जो हमारे पास X से 72 आ गया और X लैट किसको किया था एंगल A को इन्होंने पूछा भी एंगल A था तो D option क्या रहेगा correct रहेगा question 3rd में है कि A, O, B are 3 points on the line segment यानि कि एक line उसकी उपर 3 points A, second है O और third है B आगे कह रहे है कि C is A point note line lying on A, O, B A, O, B के उपर नहीं है यानि कि कहीं बाहर है या बाहर ले लिया C अब A, O, C 40 degree है इसका मतलब पहले O से C को मिलाया और A, O, C हमारे पास पूरा एंगल कितने का बन गया है 40 degree का बन गया आगे कह रहे हैं कि O, X और O, Y क्या है internal and external bisector किसके bisector angle A, O, C के angle A, O, C ये वाला है इनका internal bisector क्या होगा O, X यानि कि इसको बीच में से SC line जो इस angle को दो equal part में divide करे मतलब ये भी 20 हो गया 40 था पूरा और ये भी कितना हो गया 20 हो गया और यहां पर ये हमारे पास internal bisector हो गया O, X अब external bisector external bisector external angle तो ये वाला हुआ इसका bisector लेना है इसका bisector O, Y अगर internal angle 40 का हो external angle कितने का होता है ये पूरा angle कितने का होगा 140 का होगा 180 minus 40 क्योंकि दोनों मिलके 180 बनाती है ये 40 तो ये 140 अब ये इसकी internal external जो bisector है इस पूरे 140 को दो equal part में divide कर रही है तो ये भी 70 हुआ और ये भी 70 हुआ अब question में पूछा क्या है then B, O, Y यानि कि B, O, Y इसके बीच में कौन सा angle बन रहा है ये 70 degree तो 70 degree हमारे पास correct option C रहेगा next है if each interior angle is double of its exterior angle अगर हर interior angle उसके exterior angle का double हो of a regular polygon with n sided than the value of n यानि कि value of n मतलब कितनी sides होंगी ये बताना है तो इसके अंदर अगर interior angle को 2x मानू interior angle तो exterior angle क्या होगा exterior angle x होगा क्योंकि जो interior angle है वो exterior angle का double है exterior x तो interior 2x अब interior plus exterior total बनेगा जो total वो interior exterior का sum कितना होता है 180 होता है यानि कि 2x प्लस में x मिल के कितना बनाएंगे 180 degree बनाएंगे यानि कि 3x एक्वल किसके होगा 180 और x क्या होगा 180 by में 3 3x 1860 के होगा अब ये पता है कि ये जो each exterior angle होता है each exterior angle किसके एक्वल होता है 360 by में number of sides के ये जितनी side होती है उसे divide कर दो each exterior angle तो हमारे पास 60 है और equal to 360 by में n n तो हमें find out ही करना है तो क्या करेंगे हमें n की value चाहिए n की value के लिए क्या करेंगे यहाँ पर divide में कुछ नहीं है तो यहाँ आगया 1 तो इनकी कर देंगे हमें इपर cross product याणि की 60 याणि की equal हो गया 360 के और n क्या हो जाएगा 360 by में 60 याणि की इसको divide करेंगे आया 6 तो n की value याणि की 6 आगी इनकी 6 side इसकी होगी by decreasing 20 degree each angle of a triangle तो the ratio of their angle are 2, 3 and 5 तो याणि की हमारे पास जो original triangle है उसके अंदर first angle second angle और third angle इसको माल लो a, ये b और ये c जब इस के इन्दर से हर angle से 20 degrees करना है 20 degrees करेंगे याणि की a minus 20 होगा b minus 20 होगा and c minus 20 होगा 20 degrees करने पे तो इनका आपस में जो ratio है वो कितना हो जाता है ratio हो जाता है 2, ratio 3, ratio 5 हम लेट कर लेंगे जो ये पहला angle है वो 2x के equal है जो दूसरा angle है वो 3x के equal है क्योंकि ratio हो तो कोई हमें एक multiple लेट कर लेते हैं और जो ये third angle है वो 5x के equal है ये हमने निकाले 3 angles अब 20 क्योंकि हमने इसमें less कर रहे है तो यानि कि तीनों angle का sum क्या होगा देखो a plus b plus c और क्योंकि minus 20 तीन बार subtract हो रहे है तो minus के 60 होगे ठीक equal किसके होगे 2x plus 3x plus 5x यानि कि इनका sum इनके sum के equal होगा अब देखो क्योंकि original triangle के अंदर जब a, b, c था तो a plus b plus c तीनों angle का sum कितना रहता है 180 रहता है यानि कि a, b और c का sum 180 होता है तो यहां से जो हमारे पास a, b, c आया है इसकी जगह मैं क्या put कर सकती हूँ 180 minus में 60 as it is equal to 2x और 3x 5 5 और 5 10 यह हो गया 10x के equal 180 में से 60 गए 120 equal to 10x और 0 से 0 यह हुआ cancel x की value कितनी आ गई है 12 आगी question पढ़ो की the radian measure radian मतलब pi की form में आंस्वराना चाहिए किसका original greatest angle का अब original greatest angle क्या होगा original angle हमारे पास a, b और c है मतलब a, b, c की हमें value चाहिए लेकिन greatest की अब greatest कौन सा होगा जिसका ratio सबसे ज़ादा है यानकी 5 वाला और 5 वाला हमने क्या लेट किया था 5x यानकी c minus 20 equal to 5x उठा ले काफी है तो c minus 20 equal किसके है 5x की यानकी c minus 20 equal किसके होगया 5 multiply by 12 क्योंकी x की value किया आई है 12 आई है तो यानकी c minus 20 किसके equal आगया 12, 5 is the 60 and c किसके equal आजएगा 60 minus का 20 है या आके plus का 20 होगया c की value आगया है 80 ठीक है c की value जो 80 आई है इसको किस में convert करना है radian में अब radian में कैसे convert करते हैं यह दिखो जो pi radian होता है pi radian वो equal होता है 180 degree के हमारे पास कितना है 80 degree तो इसका मतलब 180 degree के equal होता है तो 1 degree किसके equal होगी जो 80 180 है या आँके divide हो जएगा pi by 180 radian ठीक है total कितने degree है हमारे पास total degree है 80 degree तो यानि कि pi by 180 को multiply कर देंगे क्योंकि इसकी 80 चाहिए ना दोनों side तो दोनों side 80 से product होगी तो multiply by 80 चाहिए 0 से 0 pencil 2 4s आ 8 and 2 9s आ 18 यान कि 4 pi by 9 इसका आगया radian में answer यानि कि C रहेगा इसका correct answer next question है in the figure given below line M and N are parallel ये वाली line दोनों क्या है parallel है and T क्या है transversal line है तो क्या क्या रहे है कि 8 angle जो 8 है वो क्या है 3 से less है less than 3 by 92 मतलब क्या है कि अगर हम angle 3 को x let कर ले तो angle 8 क्या है 3 से 90 कम है 90 less है यानि कि 3 जो x था उससे 90 हम less कर दे तो angle 8 आएगा angle 8 की value क्या है x minus 90 और 3 क्या है x है ठीक है और देखो equal angle कौन कौन से होएंगे अब angle 1 और angle 3 vertically opposite angle ये दोने equal होंगे यानि कि angle 1 भी क्या हुआ x हुआ अब angle 3 और angle 5 भी equal होंगे क्योंकि alternate angle यानि कि angle 5 भी क्या होगा x होगा और angle 7 भी क्या होगा x होगा ठीक है तो यानि कि हमने इनके value निकार ले अब पूछ क्या रहे है which of the following is true इनका sum कितना होगा 180 डिग्री होगा क्यों क्योंकि ये एक line के उपर ये ऐसे angle बन रहे है यहाँ 5 और यहाँ 8 ये पूरी line के उपर बन रहे है तो 180 होगा 5 हमारे पास है x और 8 किया है x-90 equal किसके होगा 180 डिग्री के x और x होए 2x equal to 180 90 या minus का यहाँ के होगा 2x किसके equal आ गया 270 के and x किसके equal आ जएगा 270 by 2 2 1s are 2 2 3s are 6 2 5s are 10 यानि कि 135 डिग्री और ये हमारे पास किया है एक correct option है next 7th question है in the given figure L1 and L2 are parallel यानि कि ये दोनों line parallel है ये sign जो होता है parallel line का होता है what is the value of x x के क्या value होगी find out करना होती तो इस question को कैसे solve करेंगे एक हम ले लेंगे parallel line इन दो parallel line के बीच में एक और parallel line आगी यानि कि तीन और एक दूसरे के parallel हो चुबी है तो इसका मतलब ये बनगी transversal line ये transversal line बनी तो इतना सा angle और ये वाला angle क्या होंगे equal होंगे यानि कि ये भी क्या हो जाएगा x हो जाएगा ये दोनों line भी क्या है आपस में parallel है तो ये वाली line क्या हुई transversal line हुई इसका मतलब ये वाला angle और ये इतना सा ये वाला angle ये दोनों क्या होंगे equal होंगे मतलब ये भी क्या हो गया 2x हो गया इसका मतलब क्या है जो ये पूरा 75 है कैसे मिलके बन रहा है X और 2X से मिलके बन रहा है यानि कि जब X और 2X को add करें तो पूरा कितना बनेगा 75 इसका मतलब 3X कितना हो गया 75 हो गया X की value क्या आगी 75 by 3 तो 3 2s are 6 3 5s are 15 तो यानि कि 25 degrees का क्या रहेगा आंस्वर रहेगा Next question है In the given figure AB parallel है CD के ये दोनों लाइन आपस में parallel है CD parallel है EF के ये वाली आपस में parallel है दोनों लाइन ठीक है और Y ratio Z दे दिया 3 ratio 7 तो इसको एक बार लिख लेते हैं कि Y ratio Z equal है 3 ratio 7 के ठीक है Find क्या करना है हमें X find out करना है अब देखो जो ये हमारे पास दो parallel लाइन है इनका सम्हों में पता है कि 180 degree होता है यानि कि हमारे पास ये है कि X plus Y 180 degree होगा अब X की value अगर find out करनी है तो Y हमें निकालना होगा कितना होगा relation हमारे पास Y और Z में है अब जो ये Y है Y का जो opposite angle है यानि कि vertically opposite angle ये दोनों equal होंगे इसका मतलब ये भी Y होगा अब हमें ये दिख रहे है कि ये भी दो parallel line की अंदर बन रहे है यानि कि Y plus Z कितना होगा 180 होगा इसका मतलब Y plus Z हमारे पास है 180 degree अब हमें Y की need है यानि कि Y हमें निकालना है Y निकालने तो क्या करेंगे देखो Y equal to Y के लिकोन है 3 है Y का ratio यानि कि 3 लिखा divide Y दोनों का sum यानि कि ratio का sum divide में आ जाता है जो एंगल निकालना है वो उपर और दोनों ratio का sum divide में और multiply में क्या रहता है कि उन दोनों का जो sum गीवन होता है Y plus Z का Y plus Z का sum कितना है 180 ये रह जाता है multiply में y क्या हो गया 3 by में 3 plus 7 10 multiply हो गया 180 0 से 0 cancel y की value कितनी आगी 1830 54 अब y 54 आ गया अब क्या है x plus y 180 है यानि कि x plus में 54 equal to 180 हो गया x की value क्या आ जाएगी 180 माइनस में 54 यानि की x की value हमारे पास कितनी बन गी 126 degree तो यानि की हमारे पास b option रहेगा correct नेस्ट है 9th question in the given figure po parallel है sdk यहाँ पर po की जगह है p क्या हूँ आना चाहिए क्योंकि यहाँ q given है में अरपास given figure में तो p q st की parallel है और p q r 110 है figure में define भी कर रखा है और r st 130 degree है यह भी define है find out करना है angle q r or s यानि कि यह वाला angle हमें find out करना है अब क्योंकि parallel है तो हम इसको अच्छे parallel भी show कर दे line को आगे तक बढ़ा लेते हैं इसको भी एक वर ऐसे बढ़ा लो तो हमें यह दिख रहा है कि जो यह वाली line है दो parallel line के बीच में आ रही है यह कैसी line है transversal line transversal line में क्या होता है कि alternate angle equal करती है यह तो यानि कि जो यह वाला angle है और इतना यह angle है यह कितने होंगे equal होंगे यानि कि यह भी कितना होगा 130 ठीक है अब यह 130 है क्योंकि यह पूरी line के साथ अगर touch होगा तो यह पूरा मिल के कितना बनाएगा 180 बनाएगा इसका मतलब जो यह इतना सा angle है यह कितने का होगा यह 130 है इतना angle क्या होगा 180 माइनस 130 यानि कि यह मिल गया हमें 50 डिगरी का ओके यह 50 डिगरी मिला अब यह वाली यहां पर बहार वाला एंगल जो है 110 है यानि कि जो अंदर का एंगल होगा भी कितना होगा 110 में 70 एड़ करेंगे तो 180 होता है यानि कि यह अगर 70 का हो गया तो पूरा मिलके 180 बनाएगा क्योंकि लाइन के उपर 180 बनता है अब देखो हमारे पास एक ट्रेंगल बन गी यह ट्रे ORM के अंदर हमारे पास तीन एंगल 50, 70 और एंगल R यह तिनों मिलके क्या बनाएगे सम 180 बनाएगे ट्रेंगल की तीनों एंगल का सम 180 होता है इनका सम कितना हुआ 120 एंगल R equal to 180 एंगल R कितना हो जाएगा 180 minus 120 यह प्लस का यहाँके माइनस एंगल R कितना हुआ 60 डिगरी यहन गीवन फीगर एकस वाई एंड एम एन इंट्रसेक्ट एट ओ यह लाइन है दो लाइन ओ पे इंट्रसेक्ट कर रही है पी ओवाई 90 डिग्री है और ए रेशो भी यहापर टू आएगा टू रेशो थी के एकवल है दन फाइंड सी सी हमें फाइंड आउट करना है अब यहाँ यह कहरे कि यह वाला एंगल कितने का बन रहा है 90 डिग्री का हमें निकालना है एंगल सी अब एंगल सी कैसे निकल सकते हैं देखो यह बी और सी एक पूरी लाइन का एंगल बना रहे हैं इनके बी और सी मिलके 180 डिग्री बना रहे हैं इसका मतलब एंगल बी प्लस एंगल सी 180 डिग्री के एकवल होंगे यानि कि C अगर find out करना है B हमें find out करना पड़ेगा अब A और B का ratio 2 ratio 3 है क्योंकि इतना सा angle 90 का है और ये तिनों angle मिलके पूरा 180 डिग्री बनाते क्योंकि ये पूरी line के उपर बन रहे है अब 90 तो इतना चला गया इसका मतलब B और A भी मिलके कितने का बनाएंगे 90 का बनाएंगे क्योंकि B प्लस A हमारे पास कितना होगा 90 डिग्री का होगा तब ही पूरा का पूरा 180 बनेगा तो B प्लस A 90 डिग्री हो गया और हमारे पास relation A B का दे रखा है A ratio B कितना है 2 ratio 3 है हमें एंगल कौन सा चाहिए B चाहिए तब ही हमें C की value मिलेगी तो यहां से अगर B की value निकाले B के लिए कौन है 3 है तो B किसके equal हो जएगा 3 divided by दोनों ratio का sum यानि कि 2 प्लस 3 multiply by A प्लस B जो हमें relation में given होता है यानि कि A प्लस B कितना है 90 multiply कर देंगे 90 से B क्या आगया 3 by 2 प्लस 3 5 multiply by 90 यानि कि इसको cancel करेंगे 5 1s are 5 5 8s are 40 यानि कि B की value आगी 18 3s are 54 तो इसको put कर देंगे हम यह B प्लस C equal to 180 वाले relation में तो यानि कि angle C क्या हो जाएगा B की value 54, 180 में minus होगी तो angle C हमारे पास कितना आ गया 180 minus 54, 120, 6 degree इसका मतलब हमारे पास कौनसा option correct रहेगा option C हमारे पास correct रहेगा option C हमारे पास correct रहेगा next question है if A, B are two side of adjacent of right angle triangle ठीक है एक हमारे पास एक right angle triangle है यह right angle ले लिया यह हो गया A, यह हो गया B यह two sides है P is the perpendicular किस पर है? drawn at hypotenuse H from the opposite vertex यह hypotenuse H है ठीक इसका opposite vertex यह होगा opposite vertex से perpendicular line है जिसका नाम दे दिया P अब वो P square किसके equal होगा? A, B, C और इस point को दे देंगे D ना ठीक है अब जो triangle है हमारे पास A, B, C वो similar होगी triangle A, B और D के ठीक है? तो इसका मतलब क्या हुआ कि angle A के उपर 90 degree बन रहा है और angle D पर 90 degree बन रहा है तो हम यहाँ पर इसका base B ले लो ठीक है? जब A, B, C triangle है और जब A, D, B triangle है तो इसका base H ले लो तो दोनों का ratio इनका ratio क्या होगा? H by B किसके equal होगा? दोनों के perpendicular के ratio के तो ABC में perpendicular A हुआ और ABD में perpendicular P हुआ तो इनके ratio के equal होगा यानिकी A by P के equal होगा तो हमारे पास relation क्या बन गया? यहाँ से अगर हम P की value निकाले P किसके equal होगा? P यहाँ पर multiply में चला जाएगा तो यहाँ आ गया P और H ले आए हम यह divide में तो divide में आ गया H B को ले गया हम उस साइड A के साथ product में B आ गया क्या निकालना है? P का square निकालना है P square किसके equal होगा? A square B square divide by H square लेकिन H का कोई भी relation है नहीं अब देखो H किया है ABC जो है इसका हाइपेटेनियस है तो जो H का square है हाइपेटेनियस का square base का square प्लस में perpendicular का square होगा यहनकी H square की value की आएगी A square प्लस B square इसका मतलब हमें क्या मिल गया? P square किसके equal आ गया? A square B square और H square क्या है? A square प्लस B square A square प्लस B square यहनकी option C क्या रहेगा? कोरेक्ट रहेगा Next 12th question है triangle ABC में angle A, B, C मतलब हमें इनका sum दे दिया 140 angle B हमें find out कारना है क्योंकि triangle क्या है हमारे पास? A, B, C यह A यह B और यह C और हमारे पास क्या होता है? A, B और C का जो sum होता है angle का sum वो किसके equal होता है? पूरा 180 degree के होता है? ट्योंकि है? और हमारे पास given क्या है? given है कि angle A और half angle B प्लस angle C 140 के equal given है और value किसके निकाल नहीं है? B की A हमें A और C नहीं चाहिए यहनकि A प्लस C की value ले लेंगे हम इस equation से तो angle A प्लस angle C किसके equal हो जाएगा? 180 माइनस angle B के हो जाएगा? ट्योंकि है? तो angle A प्लस C यहनकि इस angle प्लस इस angle की जगह क्या पूट कर सकते है 180 माइनस B प्लस में कौन बच गया? half of angle B बच गया यह angle B equal किसके है? 140 डिगरी के अब देखो यहां 180 माइनस half B में से 1 B गया negative half B बचेगा equal क्या है? 140 तो 140 यहां के minus को हो जाएगा और जो यह half B यह वहां जाके प्लस को हो जाएगा 180 माइनस 140 equal होगा half B की तो यह बच गया 40 डिगरी equal to half B इसका मतलब B की वेल्यू क्या आगी है? 2 यहां डिवाइड में है यहां के multiply में 40 multiply by 2 equal to angle B के B हमारे पास क्या रहेगा 12 के अंदर correct 13th question है ABC is an isocells triangle isocells triangle such that AB AC के equal हो एक बना लिए triangle यह बना हूँ triangle जिसके अंदर A, B और C AB AC के equal हो इसका मतलब इनके pair वाले angle भी क्या होंगे? equal होंगे अब कहरे AD is median और 2 तर base BC यहां कि A से हम A का median ड्रो कर रहे है यहां पर D point आ गया क्या कहरे है कि ABC 35 डिगरी है ABC यहां कि B angle 35 है इसका मतलब CB 35 होगा median का का काम किया है जिसका जहां से median निकल के जाता है उस angle को दो equal part में divide कर देता है find out क्या करना है B, A, D find out करना है B, A, D यानि कि यह half angle हमको find out करना है यह half angle किसके equal होगा angle B, A, D किसके equal होगा half of angle A की होगा ठीक है अब क्योंकि हमारे पास property है कि triangle की तिन्नों angle का sum 180 degree होता है यानि कि A plus B plus C equal to 180 degree होगा angle A angle B कितना है 35 angle C, B 35 equal 180 degree angle A 35 or 35 70 equal 180 degree तो angle A क्या होगा 180 minus 70 angle A की value क्या आगी 110 आगी तो हमें क्या चाहिए half चाहिए angle A का तभी हमें यह angle मिलेगा B, A, D तो क्या कर देंगे angle का half कर देंगे half angle A equal क्या होगा half 110 110 का half कितना होता है 55 यानि की हमारे पास क्या रहेगा B option correct रहेगा a man goes 20 meter due to due west and 10 meter due north तो सबसे पहले हम direction ड्रो कर लेंगे यह हमारे पास होता है east west north south ठीक है क्या कह रहे है कि अगर मैं मैं को जब starting में खड़ा होना को वह center में खड़ा है वह कहां जा रहे है पहले 20 जो meter है वह west की side जा रहे है यानि कि इस side from starting point starting point यह था इसका distance हमें find out करना है तो यहाँ पर angle बन रहे है 90 degree ठीक है यह distance कितना होगा यह बताना है यह क्या है hypotenuse है तो यानि कि hypotenuse क्या होगा under root 24 यानि कि base का square plus में perpendicular यानि कि 10 का square 24 का square कितना होता है 576 10 का square कितना होता है 100 अंडरूट कितना हो गया 676 हो गया और यह किसका अंडरूट होता है 26 का इसका मतलब हमारे पास जो H है वो starting point से कितने दूर है वो 26 मीटर दूर यानि कि हमारे पास B रहेगा correct answer next है inner triangle ABC angle A-B 20 A-C 52 half of angle A find out करना है अब हम सिद्धा relation उठा लेंगे क्योंकि triangle ABC है तो इसका मतलब A, B और C का sum हमेशा 180 degree होता है triangle के अंदर अब find out क्या करना है half angle A find out करना है angle A निकाल लो उसका half कर दो इस relation में हमको ना तो B चाहिए ना C चाहिए अब देखो क्योंकि हमारे पास A-B 20 है तो B की value हम निकाल देंगे B किसके equal होगा angle A 20 यहां के minus हो जाएगा B की value होगी angle A minus 20 तो angle A तो as it is B की जगए angle A minus 20 पुट कर दिया अब यहां से A minus C कितना है 52 है यहां कि angle C किसके equal हो जाएगा angle A minus 52 के तो यहां C की जगए क्या पुट कर देंगे angle A minus 52 equal to क्या होगा 180 degree तिक अब कितने angle A होगे 3 angle A 3 angle A अब minus 20 और minus 52 minus 72 equal to 180 तो तिन्नों क्या हो रहे है 3 से divide हो रहे है इसको भी 3 से divide कर दो इसको भी और इसको भी यह 3 से divide हुआ यह 3 बंज़ 3 3 2 0 6 3 4 0 12 3 6 0 18 यानि की आ गया angle A equal आ चुका है angle A हमें मिल चुका है angle A minus 24 equal to 60 यानि की angle A कितना हो गया 60 plus 24 यानि की 84 लेकिन हमें क्या चाहिए half चाहिए angle A का angle A का half क्या हो जाएगा 84 का half यानि की कितना हो गया 42 degree option A क्या रहेगा correct next time in a triangle ABC angle A 90 degree है पर एक triangle ट्रो करो angle A 90 degree बाकी B और C acute angle होंगे तो B P C Q are the median यानि की B से लेके हमारे पास जाएगा B से लेते हुए P तक यह हो गया B P यह एक median आगी और C क्याओ यह हमारे पास एक median आगी ठीक है value find out करनी है B P square plus C क्याओ square by B C square अब सबसे पहले हम यह देखेंगे की जो यह B P है B P अगर median है इसका मतलब क्या होते है की सामने वाली जो side है उसको दो equal part में divide करता है ठीक है यानि की A C जो होगा वो किसके equal होगा A P plus P C के equal और दूसरी बात A P और जो P C हैं वो दोनों equal हैं इसका मतलब A C हमारे पास 2 time A P भी लिख सकते हैं क्योंकि P C जो है A P के equal है या फिर हम ऐसे भी लिख सकते हैं की A C 2 time P C के equal है ये भी कह सकते हैं और इसी तरह से क्या कह सकते हैं इसमें कि जो B A है B A किस से मिलके बना है B A मिलके बना है B क्या हो प्लस क्या हूँ एसे तो B क्या हूँ प्लस Q एसे मिलके बनना है और जो B क्या हूँ है क्योंकि मेडियन है तो इसका मतलब क्या है कि A Q और B Q क्या होंगे इक्वल होंगे इसका मतलब B A क्या हो सकता है 2 टाइम B क्या हूँ भी क्या सकते है क्योंकि b क्यों जो एक्यों कि एकिवल है अब जो प्रूफ करने उसके पर धियान दे लिए लिए यानिकी यहां अगर मैं आले लूं इstrings लो और ली इसके लुए अन्यां तो जिए आए खे अन黃म तो हमें अगर बीपी का स्केयर चाहिए बीपी का स्केयर किसके एक्वल होगा एपी का स्केयर प्लस बीए का स्केयर होगा ठीक है एपी का स्केयर प्लस बीए का स्केयर तो जो यह बीपी है हमारे पास बीपी का स्केयर डिवाइड बाई प्लस में सी क्यू का स्केयर डिवाइ बाई BC का स्केयर है जो यह किसके एकवल होगा BP के स्केयर की value पूट कर देंगी BP का स्केयर क्या निकाला AP स्केयर प्लस BA स्केयर निकाला ठीक है अब C Q स्केयर C Q भी क्या मीडियन है और मीडियन तो है लेकिन ये एक right angle triangle के अंदर आ रही है यांकि A Q और C A Q C रही stay angle triangle बन रही है तो क्यूसी भी क्या है है இ wij यहां गए हैं कि किसी का स्क्राइब क्या होगा है स्केयर प्लस एक्यू स्केयर की यहनकी बेस का स्केयर प्लस में प्रिपेंडिकुलर स्केयर तो हमारे पास सी क्यों की वैली की अपूट कर देंगे AC का स्केर प्लस AQ स्केर प्लस में AQ का स्केर डिवाइड बाई BC का स्केर अब BC क्या है एक साइड ही है BC एक साइड तो है लेकिन हमारे पास जो ट्रेंगल है ABC BC भी क्या है हापई टेनिस पंड़ रही है है ना क्योंकि A के उपर 90 डिगरी है तो यानि कि BC भी किसके एकवल आएगा BC का स्केर एकवल किसके आएगा AB का स्केर प्लस में AC के स्केर के तो यहाँ पर BC की वैलिपूट कर देंगे AB का स्केर प्लस AC के स्केर के तो यह देखो नीचे डिवाइड में AB और AC है उपर हमारे पास AB भी है AC भी है जो extra है ना इनको भी AB AC में convert कर देंगे ठीक है तो जो AP है AP किसके equal है यह two year divide में आजएगा AP half of AC आजएगा तो AP के square के जिए क्या लिख देंगे AP है half of AC यहनकि AP का square क्या हो जाएगा इसका half AC का square यह BA square as it is AC square as it is अब जो AQ है AQ का square भी हमने निकला यह AQ है यह किसके equal होएगा यह two year divide में आजएगा BA के तो यानि की half of BA का square इसका whole square हो गया ठीक है और divide में हमारे पास क्या पड़ा है AB square प्लस AC square तो क्या मिल गया half AC का square करेंगे यहनकि one by four AC square और इस AC square को भी इसके साथ ही रख देते है प्लस AC अब जो BA square है यह लिख दिया और half BA का square करेंगे तो half का square होजेगा one by four BA का square divide में क्या रह गया AB का square प्लस AC का square ठीक है तो देखो half one by four AC का square और प्लस AC तो यानि कि one by four प्लस one कितना हो जाएगा five by four हुआ तो यह मिल गया five by four AC का square AC one by four BA square प्लस BA square कितना बन गया five by four BA का square divide में AB square प्लस AC square ठीक है तो five by four दोनों में common आ रहा है अंदर बचेगा AC square प्लस BA square divide by AB square प्लस AC square यह होगे cancel बचेगा five by four टीक है तो option में देखो five by four है या नहीं तो option B में five by four है तो यह होगा correct तो यह होगा correct